दोस्तों, अगर आप विधवा पेंशन के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, विधवा पेंशन के बारे में जानना चाहते हैं, तो आज की इस वीडियो में आपको मैं बताने वाला हूं कि विधवा पेंशन का फॉर्म जो ना आपका किस किस लेवल से पास होगा और कितने टाइम में आपको जो ना पेंशन का लाभ मिलेगा, आपको जो ना पेंशन प्राप्त होना स्टार्ट हो जाएगा, कहाँ से जो ना फॉर्म पास हुआ, कितना समय लगता है, पूरी जानकारी डिटेल में आज की इस वीडियो में आपको मैं बताने वाला हूँ। अगर आपने इस चैनल पर सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेड करके सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ऐसे ही वीडियो की जानकारी पाने की। दोस्तों, अगर आप विधवा पेंशन के बारे में जानना चाहते हैं, निराश्रित महिला पेंशन के बारे में जानना चाहते हैं, तो आप U P pension dot com की वेबसाइट पर आकर के आप जो ना यहाँ पर पढ़ सकते हैं कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आपके होने पास होने चाहिए विधवा पेंशन के लिए, पात्रता क्या है, कितनी पेंशन मिलती है, सारी जानकारी जो ना आप यहाँ पर प्राप्त कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं। U P pension dot com link आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब बात कर लेते हैं विधवा पेंशन कितने दिनों में आपका जो ना फॉर्म पास होता है, कौन-कौन से लेवल से पास होता है और कितना समय यहाँ पर लगता है। तो सबसे पहले आपको मैं बता देता हूँ, यहाँ पर तीन स्टेप जो ना होते हैं विधवा पेंशन। जैसे ही आप अप्लाई करते हैं उसके बाद दो स्टेप आपके और कंप्लीट होते हैं। जैसे लेवल फर्स्ट है आपका जो ना अप्लाई करने के लिए, जैसे ही अप्लाई करेंगे यहाँ पर आपका डेट आ जाएगा। इसके बाद लेवल सेकंड है यहाँ पर आपका वीडियो ऑब्लिक एसडीएम लेवल के, यानी कि अगर आप ग्रामीण क्षेत्र से आते हैं तो आपका खंड विकास अधिकारी वीडियो कार्यालय में जाएगा, अगर आप शहरी क्षेत्र से करते हैं तो उप जिलाधिकारी एसडीएम कार्यालय में जाएगा। वहां से आपको फॉर्म अपना पास कराना है। सबसे पहले ऑनलाइन करने के बाद आपको प्रिंट आउट जमा करना है वीडियो या एसडीएम ऑफिस में। उसके बाद वहां से पास होने के बाद आपका समाज कल्याण विभाग पास होता है। फॉर्म पास होने में कितना समय लगता है, कितने दिन लगते हैं, चलिए शासनादेश में आपको दिखा देते हैं। यूपी पेंशन की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ गए हैं S S B Y dash U P dot G O V dot in. यहाँ पर देखिए आपको शासनादेश देखने को मिल जाएगा। नीचे आप आएंगे तो यहाँ पर देखिए शासनादेश में ही आपको यहाँ पर शासनादेश में देखने को मिल जाएगा। आप इसको डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। शासनादेश देखिए यहाँ पर जो ना ओपन हो गया है, ठीक है। आपको यहाँ पर बता देते कितना जो ना समय यहाँ पर आपके फॉर्म ऑनलाइन होने के बाद कितना समय जो ना लगता है। नीचे आप आएंगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा, कुल चार चरण हैं यहाँ पर। नीचे आप आएंगे तो यहाँ पर देखिए दिया हुआ है, तो यहाँ पर देखिए दिया हुआ आवेदन पत्र निस्तारण की समय सीमा का निर्धारण, यहाँ पर देखिए दिया हुआ है। नौवां पॉइंट है आवेदन पत्र निस्तारण की समय सीमा। ऑनलाइन प्राप्त आवेदन पत्रों का निस्तारण की अवधि समय सीमा आवेदन पत्र सबमिट करने के दिनांक से चार माह है। यहाँ पर देखिए साफ दिया है कि जब आप फॉर्म को सबमिट करेंगे उसके चार महीने बाद आपको जो ना पेंशन मिलना स्टार्ट हो जाएगा, आपका फॉर्म कंप्लीट हो जाएगा। यहाँ पर देखिए स्टेप प्रथम चरण है, यहाँ पर पैंतालीस दिन किनको दिए गए हैं, यहाँ पर ग्राम पंचायत अधिकारी ऑब्लिक यहाँ पर लेखपाल, निकाय कर्मी, अन्य विभाग या जो ना सत्यापन करेंगे, जांच करेंगे फॉर्म की आख्या प्रेषित करेंगे। यहाँ पर 45 दिन का जो ना समय दिया हुआ है उनको जांच करने के लिए, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर जो ना लेवल सेकेंड है, यहाँ पर दूसरा चरण है। यहाँ पर देखिए दूसरा चरण है, यहाँ पर खंड विकास अधिकारी ऑब्लिक उप जिलाधिकारी, ठीक है। तो यहाँ पर जो ना वीडियो ऑब्लिक एसडीएम को यहाँ पर अपनी जांच करनी है, वेरीफाई करना है फॉर्म को। पंद्रह दिन का समय उनको जो ना दिया जाता है, पंद्रह दिन का समय जो ना दिया गया है, पंद्रह दिन तक अपना जो सत्यापन कर लें पंद्रह दिन के अंदर और आगे फॉरवर्ड कर दें। इसके बाद तीसरा चरण है, यहाँ पर समाज कल्याण विभाग के लिए एक माह का जो ना समय दिया हुआ है समाज कल्याण विभाग को यहाँ पर, ठीक है, एक माह का समय दिया हुआ है समाज कल्याण विभाग को। नीचे आएंगे चतुर्थ चरण, तो यहाँ पर राष्ट्रीय सूचना विकास केंद्र, यहाँ पर इनको भी जो ना एक माह का समय दिया है, किसके लिए, डिजिटल सिग्नेचर के लिए। जब आपका फॉर्म समाज कल्याण विभाग द्वारा पास हो जाएगा, आप जो ना पात्र हो जाएंगे, उसके बाद रीवेरिफिकेशन का जो कॉलम होता है वो जो ना आपका डिजिटल सिग्नेचर यहाँ पर किए जाते हैं। डीएससी लगा करके अधिकारी के द्वारा जो ना सिग्नेचर किए जाते हैं, लॉक किया जाता है फॉर्म और आपका डाटा जो ना यहाँ पर पात्र किया जाता है। तो यहाँ पर देखिए आप इसको पूरा पढ़ भी सकते हैं, डिटेल में सारा कुछ यहाँ पर दिया हुआ है। तो कुल जो ना यहाँ पर चार स्टेप हैं। अगर आप बिना OTP के चेक करेंगे तो वहाँ पर आपको लेवल फोर देखने को, चारों लेवल देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर कुल समय कितना लगता है, सबसे पहले यहाँ पर देखिए लेखपाल द्वारा जो लेखपाल या ऑब्लिक खंड ग्राम विकास अधिकारी पैंतालीस दिन का समय, इसके बाद यहाँ पर खंड विकास अधिकारी या उप जिलाधिकारी पंद्रह दिन का समय और लगभग दो महीने का मान लीजिए आप सीधा समाज कल्याण विभाग का पास जो ना समय होता है। सबसे पहले उनको अपने फॉर्म की जांच करनी होती है जो आपने आवेदन किया है उसके फॉर्म की जो ना जांच करनी है, एक माह का समय। इसके बाद डिजिटल डिजिटल सिग्नेचर का समय एक माह का। कुल यहाँ पर चार महीने का समय जो ना लगता है। चार महीने बाद जो ना आपकी विधवा पेंशन मिलना स्टार्ट हो जाता है। अगर आपका इससे ज़्यादा समय लग रहा है तो आप कंप्लेन कर सकते हैं, शिकायत कर सकते हैं, आईजीआरएस पोर्टल पर डाल सकते हैं और इस शासनादेश का रेफरेंस दे सकते हैं कि शासनादेश के अनुसार इतना समय दिया गया है लेकिन मेरे पेंशन फॉर्म में इतना समय लग रहा है। तो यहाँ पर कुल जो ना आपको चार महीने चार महीने के आवेदन के आवेदन पत्र सबमिट होने से अधिकतम चार महीने का समय लगता है और आपको पेंशन मिलना स्टार्ट हो जाता है। तो दोस्तों आशा करते हैं जानकारी आपको ये पसंद आई होगी। Thank you for watching, bye, take.